शहर के प्रसंग लॉन परिसर में 30 मई की सुबह प्राप्त अज्ञात युवक के शव की पहचान जयशंकर सुखराम धुर्वे 25 निवासी धोलपुर चोरई छिंदवाड़ा के रूप में हुई। कल सुबह प्राप्त अज्ञात युवक के शव को सावनेर के सरकारी अस्पताल के अधिकारियों ने पोस्टमार्टम हेतु सावनेर मर्चुरी रवाना कर खानापूर्ति के तहत जानबूझकर टाल मटोल रवैया अपनाकर उक्त शव को संशयित बताकर उसका पोस्टमार्टम करने से मना कर दिया। शाम करीब छह बजे के लगभग nagpur मेडिकल रवाना कर अपनी जवाबदारी से पल्ला झाड़ते नजर आए। मृतक युवक जयशंकर सुखराम धुर्वे 25 साल धोलपुर चोरई जिला छिंदवाड़ा, जिसके घर के हालात ठीक न होने से वह काम हेतु यहां आने की बात परिजनों ने बताई और उक्त अनहोनी घटना पूरा परिवार सकते में आ गया। एक और वृद्ध माता-पिता का सहारा काल के गाल में समा गया। वहीं दिन भर कड़ी धूप में मृतक का शव मर्चुरी में पड़ा रहने से इतना खराब हो गया जब उसे समाजसेवी और हितज्योति फाउंडेशन के हितेश बंसोड़, सहायक थानेदार सतीश पाटिल, एएसआई अनिल तिवारी, सिपाही रविंद्र भेलावे, कोराड़ी निवासी समाजसेवी संजय रामटेके आदि की मदद से उक्त युवक का शव शव विच्छेदन हेतु मेडिकल हॉस्पिटल nagpur रवाना किया। रात देर होने से 31 मई को उक्त शव का शव विच्छेदन किया गया, लेकिन शव की हालत इतनी खराब हो चुकी थी कि उसे मृतक के निवासी गांव ले जाना लगभग असंभव था और घर के आर्थिक हालत खराब और कोई भी वाहन इतने सड़े गले शव को गांव तक ले जाने को तैयार ना था। ऐसे में फिर एक बार सावनेर के थानेदार मारुति मुलुक, हितज्योति फाउंडेशन के हितेश बंसोड़ और अन्य समाज सेवियों ने मानवता का परिचय देते हुए मृतक जयशंकर के पार्थिव पर अंतिम संस्कार की जवाबदारी लेकर सावनेर स्थित राम गणेश गडकरी शमशान भूमि में युवक के पार्थिव शरीर पर अंतिम संस्कार कर अपना सामाजिक दायित्व निभाया। मृतक युवक के अंतिम संस्कार हेतु पत्रकार किशोर ढूंढेले, लिंबानी सा मील, नाजिम शेख, राजा फूले, आकाश कुंभलकर, बंटी महाले आदि ने सहयोग दिया। वहीं मृतक के परिजनों की निवास और भोजन की व्यवस्था थानेदार मारुति मुलुक ने तो वहीं उन्हें घर वापस हेतु कोराड़ी निवासी संजय रामटेके ने भी 2000 रुपए की मदद मृतक के परिवार को दी। वहीं जहां गरीब परिवार ने अपना युवा पुत्र खोया, उसका दुख तो दुनिया की कोई भी कीमत दूर नहीं कर सकती, पर सावनेर पुलिस समाज सेवी संस्था हितज्योति फाउंडेशन और शहर के अन्य समाज सेवियों द्वारा इस संकट की घड़ी में उनकी जो मदद की, उससे उनकी आंखों में इंसानियत अभी जिंदा है के एहसास की झलक उनके आंसू में नजर आई। वहीं मृतक के पार्थिवों पर पिता द्वारा अंतिम संस्कार होते ही बारिश की बूंदें टपकने लगी, मानो एहसास दिला रही थी कि बूढ़े बेसहारा बाप के कंधे पर बेटे का जाना देख मानो आसमान भी रो पड़ा। सावनेर से INBCN NEWS के लिए संवाददाता किशोर ढोंडेले की रिपोर्ट।